देखो जी, मैंने कह दिया सो कह दिया, मुझे अपने भाई की शादी में जरी वाली साड़ी पहननी है तो बस आप मुझे वो खरीद कर दे दो।
कहां से खरीद दूं? तुम सब देख रही हो सुनीता, मेरे पास कहां है पैसे?
हाँ हाँ, मेरे लिए क्यों होंगे पैसे? और अंधी नहीं हूं मैं, सब देख रही हूँ। हर महीने अपनी लंगड़ी बहन पर खर्च करने के लिए खूब पैसे हैं तुम्हारे पास, लेकिन अपनी बीवी के लिए तुम्हारी जेब खाली हो जाती है।
तुम्हें जो समझना है वो समझती रहो, क्योंकि अब मैं तुमसे और बहस नहीं कर सकता।
ये कहकर केशव वहां से चला गया और उसकी पत्नी सुनीता जाकर अपनी ननद चांदनी पर बरस पड़ी। अभी तक बर्तन नहीं धुले तुझसे, कपड़े कब धोएगी? एक नंबर की कामचोर और मक्कार लड़की है, जानती है कि अगर धीरे धीरे हाथ चलाएगी तो भाभी खुद से ही कर लेगी सारा काम। नहीं भाभी, मैं धो दूंगी कपड़े भी, वो आज ना पैर बिल्कुल उठ ही नहीं रहा, बस इसीलिए देर लग रही है। हाँ हाँ, हर बात का एक यही जवाब तो है तेरे पास। पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी में जना था सासू माँ ने इसे। खुद तो स्वर्ग से धार गई और इसे छोड़ गई हमारी छाती पर मूंग दलने के लिए। वैसे बेशरम भी बहुत है तू, हर महीने अपने भैया की सारी कमाई खर्च करवा लेती है और फिर जब काम की बारी आती है तो लंगड़ी बन के दिखा देती है। सच बता, तेरे पैर में कोई दिक्कत है भी या फिर तू ऐसे ही नाटक करती है? भाभी, भाभी मैं झूठ क्यों बोलूंगी, और अगर इतनी ही दिक्कत है तो मना कर दो ना भैया को कि ना कराए मेरा इलाज। <laughs> अरे मेरा बस चलता ना तो, तो मैं तो, मैं तो ले जाकर बाजार में बेच आती तुझे, ताकि तू कभी लौटकर मेरे घर ही ना आ सके। ऐसी खरी खोटी चांदनी को हर रोज सुननी पड़ती थी, लेकिन फिर भी वो चुप थी, क्योंकि अपने भाई और भाभी के अलावा उसका इस दुनिया में कोई नहीं था। एक सड़क हादसे में चांदनी ने अपने माँ बाप को खो दिया था और उसी हादसे में चांदनी के पैर में लकवा मार गया था और तब से उसका भाई केशव जी जान से उसके पैर को ठीक करवाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसकी कमाई इतनी नहीं थी कि वो चांदनी का इलाज किसी बड़े डॉक्टर से करवा सके। उधर वो अपनी पत्नी सुनीता के खर्चे भी पूरे नहीं कर पा रहा था, इसीलिए सुनीता बहुत भड़की हुई थी। हेलो भैया, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी शादी में शामिल हूं तो कल के कल दस हजार रुपए लेकर यहां चले आओ।
हैं? क्या बोल रही है? दस हजार रुपए? मगर किस लिए?
मुझे अपने पसंद की जरी वाली साड़ी खरीदनी है तुम्हारी शादी में पहनने के लिए।
अरे तो जीजा जी को बोलना, वो दिलाएंगे तुझे।
अरे कहाँ, तुम्हारी जीजा जी को अपनी बहन पर खर्च करने से फुर्सत मिले तब तो मेरे बारे में सोचे ना।
ओहो, तेरे घर में ना मुसीबत की असली जड़ ये तेरी लंगड़ी ननद ही है। अब तो कुछ करती क्यों नहीं इसका?
करना तो बहुत कुछ चाहती हूँ, लेकिन कैसे करूं बस ये समझ नहीं आ रहा। जी तो चाहता है कि अपने हाथों से गला घोट दूं इसका।
अरे अरे बहना, इतना सब करने की जरूरत नहीं है। अब वैसे मैं एक आइडिया दूं जिससे तुझे इस आफत से छुटकारा भी मिल जाएगा और ऊपर से इतने पैसे भी मिलेंगे कि तू एक क्या जितनी चाहे उतनी जरी वाली साड़ियां खरीद सकती है।
हैं? क- कैसे? क्या बोल रहे हो भैया, साफ साफ बोलो ना। इसके बाद सुनीता का भाई बिरजू बोलता गया और सुनीता बस मुस्कुराती रही। फिर अगले दिन, अरे चांदनी, अब जरा यहाँ तो आ, तुझसे कुछ बात करनी है। सुनीता का लहजा आज उसके स्वभाव से बिल्कुल उलट था। ये देखकर चांदनी को हैरानी तो हुई, लेकिन फिर भी वो सुनीता की बात सुनने के लिए उसके पास जाकर बैठ गई और फिर सुनीता ने बोलना शुरू किया। <laughs> देख चांदनी, तेरे भैया की तरह मैं भी चाहती हूँ कि तेरा पैर जल्दी ठीक हो जाए, लेकिन उसके लिए हमें बहुत सारे पैसों की ज़रूरत है ना। तो तो मैंने ना तेरे लिए एक काम देखा है। काम? कैसा काम? मुझे क्या करना होगा भाभी? अब ज़्यादा कुछ नहीं, बस वही सब जो तू घर में करती है, झाड़ू पोछा बर्तन खाना पकाना, और सबसे बड़ी बात, तुझे शहर में एक बड़ी सी कोठी में रहने को मिलेगा और हर महीने बढ़िया पैसे भी मिलेंगे। लेकिन भाभी, आपने भैया से पूछ लिया क्या? अब हाँ, उन्होंने तो फ़ौरन हाँ कर दी, बस वो तुझसे कहने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे तो मुझसे बात करने को कहा। और मेरी मान तो तू भी ना उनसे इस बारे में बात मत करना, बेकार में वो उदास हो जाएँगे। अच्छा, अब अगर भैया भी यही चाहते हैं तो मेरे पास ना कहने की कोई वजह ही नहीं है भाभी। हम्म, ये हुई ना बात। तो फिर चल, मैं जल्दी से तेरा सामान बनवा देती हूँ, तुझे आज ही मेरे साथ चलना है। क्या आज ही? लेकिन भैया तो मेरी दवाइयाँ लेने शहर गए हुए हैं और कल तक लौटेंगे। हाँ, इसीलिए तो तुझे आज ही निकलना है। तेरे भैया ना तुझे वहीं शहर में मिलेंगे। अब बात हो गई है मेरी उनसे। सुनीता के बिछाए जाल को चांदनी समझ नहीं सकी। सुनीता उसे लेकर सीधा अपने भाई के पास पहुँची और फिर, लो भैया, मैंने अपना काम कर दिया, अब आगे तुम संभालो।
हाँ हाँ तू चिंता मत कर, पार्टी तैयार है। वो अपना बड़ा बाज़ार है ना, वहीं खड़ी है गाड़ी।
कैसी गाड़ी? किसकी गाड़ी में जाना है मुझे? अरे उन्हीं साहब की गाड़ी जिनके घर तुझे काम करना है, वो तुझे अपने साथ शहर लेकर जाएँगे। भाभी, भाभी मेरा दिल बहुत घबरा रहा है, एक बार मेरी भैया से बात करवा दो। अरे तू पागल है क्या? वो साहब बहुत बड़े आदमी है, ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करेंगे तेरा। और मैंने कहा ना तेरे भैया वहीं तुझसे मिलने आएँगे। चल जल्दी से बिरजू भैया के साथ चली जा। सुनीता की बात मानने के अलावा चांदनी के पास और कोई चारा नहीं था। बिरजू उसे भीड़ भाड़ वाले एक बाज़ार में लेकर गया, जहाँ एक अधेड़ उम्र का आदमी अपनी बड़ी सी गाड़ी में पहले से इंतज़ार कर रहा था। और फिर चांदनी चुपचाप जाकर गाड़ी में बैठ गई, लेकिन तभी उसकी नज़र बिरजू पर गई। उसके हाथों में नोटों की एक मोटी गड्डी थी, जिसे देखकर चांदनी को समझ आ गया कि अब वो ना तो कभी अपने घर लौट पाएगी और ना ही कभी अपने भैया से मिल सकेगी, क्योंकि सुनीता और उसके भाई बिरजू ने उसे भरे बाज़ार में एक अमीर आदमी को बेच दिया था। सब कुछ समझने के बाद भी चांदनी गाड़ी से नहीं उतरी, क्योंकि अब वो भी अपने भाई पर बोझ नहीं बनना चाहती थी और आगे जो उसके साथ होने वाला था उसके लिए वो तैयार थी।
चांदनी को गए पांच साल बीत चुके थे। सुनीता ने केशव को बताया कि चांदनी किसी लड़के के साथ घर छोड़कर भाग गई, लेकिन केशव का दिल ये मानने को तैयार नहीं था। वो चांदनी को खोजता रहा और इस सब में उसकी माली हालत और खराब होती गई। नौबत ये हो गई कि आज उसका घर लेनदारों के हाथों बिक रहा था। लेकिन तभी एक चमचमाती गाड़ी घर के सामने आकर रुकी और उसमें से मॉडर्न कपड़े पहने एक लड़की बाहर निकली, जिसे देखकर सुनीता के होश उड़ गए। चांदनी, तू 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 पर, पर, पर ये कैसे? तेरा पैर? मेरा पैर ठीक हो चुका है भाभी, और मैं भी अब पहले जैसी नहीं रही। आपने जिस आदमी को मुझे बेचा था, असल में वो इंसान नहीं, एक देवता थे। उन्हें एक नौकरानी नहीं बल्कि एक बेटी चाहिए थी। आ, <laughs> अच्छा, ये तो कितना अच्छा हो गया। अब मानती है ना कि मैंने तेरा भला किया। वैसे उस बुढ़े ने तेरे नाम कुछ अपनी प्रॉपर्टी वगैरह भी कर दी है क्या? हैं, बोलना। चांदनी ने सुनीता के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया और सीधे केशव की तरफ बढ़ गई, जो हाथ जोड़े और नजरें झुकाए खड़ा था।
मुझे माफ कर दे चांदनी, तेरे साथ इतना कुछ कर दिया इस औरत ने और मैं मैं कुछ नहीं कर सका तेरे लिए।
नहीं भैया, मैं जानती हूँ आपको इस सबसे अनजान रखा गया था, मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। वैसे तो मैं यहाँ कभी नहीं आने वाली थी, लेकिन जब मुझे पता चला कि हमारा घर बिकने वाला है तब तो मुझे आना ही था ना। ये कहकर चांदनी ने अपने पर्स से कुछ पैसे निकालकर केशव के हाथों में रख दिए, जो उसका सारा कर्ज चुकाने के लिए काफी थे। केशव ने वो पैसे लेने से इनकार कर दिया तो चांदनी ने उसे समझाते हुए कहा, भैया ये पैसे ना लेकर मुझे पराया मत करो, मैं अब भी आपकी बहन हूँ और आप जब चाहे मुझसे मिलने आ सकते हैं। बाकी जिसने गलत किया है उसे तो सजा मिलकर रहेगी। ये कहकर चांदनी वापस अपनी गाड़ी में जाकर बैठ गई और उसके वहां से जाने के बाद वहां एक और गाड़ी आकर रुकी जिसमें कुछ पुलिस वाले थे, साथ ही हथकड़ियों में बंधा बिरजू, जिसका साथ अब जेल में उसकी बहन सुनीता को निभाना था। जैसे ही कलकत्ता एक्सप्रेस श्यामपुर में रुकी, एक लड़की जिसका चेहरा पूरी तरह ढका हुआ था, वो ट्रेन की जनरल बोगी की भीड़ की परवाह किए बिना ट्रेन में भागते हुए प्रवेश कर जाती है। अंदर इतनी भीड़ थी कि ऐसा लग रहा था कि वो कोई शरणार्थी कैंप हो। ट्रेन में तिल रहने की भी जगह नहीं थी। उस लड़की ने इधर उधर देखा और फिर ट्रेन के शौचालय में जा घुसी और उसने शौचालय का दरवाजा बंद कर लिया। बस बस यहाँ से निकल जाऊं मैं, किसी तरह यहाँ से निकल जाऊं। वो बहुत ही छोटा स्टेशन था, इसलिए ट्रेन वहाँ एक मिनट के लिए ही रुकी। थोड़ी देर बाद ट्रेन ने अपनी रफ्तार पकड़ ली। जैसे जैसे ट्रेन अपनी रफ्तार पकड़ रही थी, वो लड़की जिसका नाम चंदा था, उसकी सांसों की रफ्तार भी धीमी हो रही थी और वो मन ही मन एक उत्सव मना रही थी। उत्सव आजादी का, उत्सव स्वतंत्रता का। मैं मुक्त हो गई, मुक्त हो गई मैं उस नरक से। चंदा एक बहुत ही गरीब घर की लड़की थी। उसके पिता बचपन में ही गुजर गए थे। उसकी माँ दिहाड़ी मजदूरी का काम किया करती थी। कभी वो मकान का काम करती तो कभी पुल का, तो कभी सुरंग बनाने का। चंदा की माँ अक्सर बीमार भी रहा करती, इसलिए उनके घर का चूल्हा कभी जलता तो कभी नहीं जलता। बहुत ही मुश्किल से उसकी कमाई से घर का गुजारा चलता था। जब चंदा दस साल की हुई तो एक दिन उसने अपनी माँ से कहा, माँ मैं भी तुम्हारे साथ काम करने जाना चाहती हूँ।
दोनों मिलकर काम करेंगे तो ज्यादा पैसे आएंगे, इससे तेरी दवाई भी आ सकेगी और दो टाइम की रोटी भी। माँ के लाख मना करने के बावजूद वो काम पर जाने लगी। जल्द ही चंदा अपने काम में एक्सपर्ट हो गई। सुरंग बनाने का काम उसे बहुत अच्छा लगता था क्योंकि उसमें ज्यादा दिहाड़ी मिलती थी, हालांकि उसमें खतरा भी होता था। बहरहाल समय अपनी गति से बीत रहा था। चंदा अब अठारह साल की हो गई थी और जैसा कि होता है, बेटी की बढ़ती उम्र माँ बाप के लिए एक नई जिम्मेदारी को जन्म देती है। चंदा की माँ यशोदा उसकी जल्द से जल्द शादी करना चाहती थी क्योंकि उसका स्वास्थ्य अब बिल्कुल भी ठीक नहीं रहता था। अब तो वो सारा समय घर पर ही रहती। ये ले माँ, दवा पी ले। दवा नहीं पिएगी तो ठीक कैसे होगी? दवा दवा तो सालों से खा रही हो बेटी, अब मैं ठीक होने से रही। बस अब यही चाहती हूँ कि आंखें मूंदने के पहले तेरी शादी देख लूं। लेकिन गरीब बेटी की शादी करना उतना ही मुश्किल है जितना भूसे के ढेर में सुई ढूंढना। फिर भी यशोदा चंदा की शादी की कोई भी कोशिश नहीं छोड़ती थी। इसी क्रम में एक दिन चंदा की दूर की बुआ यशोदा के घर आई और अरे पहले सांस तो लेने दे, फिर बताती हूँ सारी बातें विस्तार से। असल में चंदा की बुआ चंदा के लिए एक बहुत अच्छा रिश्ता लेकर आई थी। यशोदा को तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि उसकी चंदा की किस्मत इतनी अच्छी है। अरे यशोदा, कितनी बार कहूँ तुझे, मैंने दिखा दी है चंदा की फोटो उन्हें। चंदा उन्हें बहुत पसंद है। और लेन देन फिर वही बात। अरे कहा ना, वे लोग अच्छे खाते पीते घर के हैं, उन्हें एक रुपया नहीं चाहिए, बस दो जोड़ी में चंदा को विदा कर दे। जब जिंदगी में सिर्फ दर्द ही दर्द भरा हो, चारों ओर दुखी दुख हो, तो उस समय अगर अच्छी खबर भी मिले तो इंसान उस खबर को शक की नजर से देखता है। यशोदा का भी वही हाल था। उसे उस दिन तक चंदा की शादी की बात पर यकीन नहीं हुआ जिस दिन तक उसके द्वार पर बारात नहीं आ गई। बेटी, हम दोनों ने जीवन में बहुत ही तकलीफें देखी है। ईश्वर करे तुम्हारे अपने घर में तुम्हें सारी खुशी मिले, इतनी खुशी मिले, इतनी खुशी मिले कि तुम अब तक की सारी तकलीफें भूल जाओ। अपनी माँ से ढेर सारा आशीर्वाद लेकर चंदा अपने पति मोहन के घर श्यामपुर आ गई। मोहन के पिता का देहांत कुछ साल पहले हो गया था। मोहन की माँ शीला देवी बहुत ही कड़क मिजाज औरत थी। जैसे ही चंदा ने इस घर में प्रवेश किया तो उसने साफ साफ चंदा से कह दिया कि चंदा, ये जो घर है ना, यहाँ के कोने कोने में मेरी हुकूमत चलती है। मेरी मर्जी के बिना यहाँ एक पत्ता भी नहीं हिलता। और घर ही नहीं, पूरे श्यामपुर में शीला देवी यानी मेरा राज चलता है। इसलिए कभी भी भूल से भी अपनी मर्जी यहाँ चलाने की कोशिश मत करना। जो चीजें यहाँ होंगी उसे आंख मूंद कर स्वीकार कर लेना, और अगर स्वीकार नहीं किया तो तुम्हारी जिंदगी नरक बना दूंगी। अपनी सास की बातों को सुनकर चंदा का सिर घूमने लगा। उसे अपनी सास जो कुछ दिनों पहले दुनिया की सबसे भली औरत लगती थी, वो एकदम से विलन की तरह लगने लगी थी। शादी के पहले जब शीला देवी चंदा को देखने उसके घर गई थी और चंदा ने उसके पांव छुए थे तो।
अरे रे रे रे, तुम मेरे पाँव मत छुओ बेटी। देखो, तुम उस घर में विवाह करके जा रही हो, जहाँ बहू को बेटी की तरह रखा जाता है। चंदा बेटी, बस एक ही बात तुमसे कहना चाहूँगी कि अगर शादी के बाद तुम्हें उस घर में जरा सी भी दिक्कत हो तो सबसे पहले मुझे बताना, क्योंकि तुम्हारी ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा होगी। ज़रूर बताऊँगी माँ जी। और हाँ ये लो दो लाख रुपए हैं, इसे तुम रख लो। शादी ब्याह में बहुत पैसे खर्च होंगे ना, इन पैसों से तुम्हें जो भी लेना हो ले लेना। महँगी साड़ी, गहने, जो भी लेना हो। अगर पैसे कम पड़े तो मैं और भिजवा दूँगी। यशोदा की तरह चंदा को भी अपनी किस्मत पर भरोसा नहीं हो रहा था, लेकिन सच्चाई तो यही थी कि उसकी शादी श्यामपुर के सबसे अमीर घर में हो रही थी। लेकिन चंदा को ये पता नहीं था कि जिस किस्मत पर वो रश कर रही है, उसकी उसी किस्मत ने अपने नुकीले नाखून निकाल रखे हैं, जो आगे चलकर उसकी ज़िंदगी को नोच नोच कर उसके शरीर से लेकर आत्मा तक को दर्द देने वाले हैं। शादी के एक सप्ताह बाद की बात है, मोहन शहर गया हुआ था और उस दिन शीला देवी ने चंदा को ऐसी बात कही जिसे सुनकर उसकी रूह काँप गई। ये क्या कह रही हैं आप? मैं कोई बात दोहराती नहीं। मैं मैं ये नहीं कर सकती। अरे कैसी माँ है आप जो अपने बेटे की पत्नी को किसी दूसरे के साथ सोने के लिए बोल रही हैं? चंदा, जो बोल रही हूँ वो करो, क्योंकि उसके अलावा कोई चारा नहीं है तुम्हारे पास। अरे, अजीब जिद्दी हैं आप या दिमाग खराब है आप? मैं कोई बाजारू औरत हूँ जो आप मुझे इस तरह से किसी गैर मर्द के साथ सोने के लिए कह रही हैं। चाहे मेरी जान चली जाए, लेकिन मैं ये नहीं करूँगी। और आने दीजिए आपके बेटे मोहन को, मैं उन्हें पूरी बात बताती हूँ। चंदा की इस बात पर शीला ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और हँसते हुए ही उसने एक जोरदार चाटा चंदा की गाल पर मारा। सुन, मोहन मेरा बेटा नहीं है, वो मेरा प्यादा है प्यादा, और उस प्यादे के कारण ही तो मैं ये दुनिया सालों से चला रही हूँ। शीला देवी एक बदमाश औरत थी। श्यामपुर में उसका काफ़ी दबदबा था। वो लड़कियों का व्यापार किया करती थी, लेकिन उसके व्यापार का तरीका बहुत ही अलग था। उसका प्यादा मोहन पहले लड़की से शादी करता और फिर उसे यहाँ ले आता और उसके बाद शुरू होता उस लड़की के शोषण का सिलसिला। अब तक सैकड़ों लड़कियों का जीवन शीला देवी ने नरक की तरह बना दिया था और जिसने भी इस नरक से निकलने की कोशिश की। राजवंश, सोहन, तुम लोगों के रहते हुए इस लड़की ने भागने की हिम्मत की, इसे भी वही सजा दो जो अब तक हमसे गद्दारी करने वाले को दी गई है। शीला के ऑर्डर पर उस लड़की के शरीर में पत्थर बांधकर उसे कुएँ में डाल दिया जाता था। डूबने से उसकी मौत हो जाती है। शीला ने इस तरीके से कई लड़कियों को अपने गुंडों की मदद से ठिकाने लगाया था। चंदा उनके लिए नया शिकार थी। उसका भी शोषण शुरू हो गया। पत्नी के रूप में यहाँ आई चंदा पांचाली बन गई थी। वो हर दिन घुट रही थी, हर दिन मर रही थी, लेकिन शांति से सब सह रही थी। लेकिन एक दिन उसकी भी बर्दाश्त की सीमा टूट गई और वो वहाँ से भाग निकली। और इसका पता तब लगा जब एक ग्राहक चंदा के कमरे में गया।
अरे शीला देवी, तुमने पैसे तो पूरे ले लिए, लेकिन वो चंदा चंदा कहाँ है?
चंदा अपने कमरे में है और कहाँ है?
वो अपने कमरे में नहीं है।
ये सुनकर चंदा देवी के कान खड़े हो गए। वो भागकर चंदा के कमरे में गई तो वो नदारत थी। अरे मुफ़्त खोरो, कहाँ मर गए तुम सब के सब? वो चंदा भाग गई।
चंदा भाग गई, लेकिन कैसे?
उस गुंडे की बात सुनकर चंदा देवी ने एक जोरदार तमाचा उसे मारा और कहा, एक घंटे के अंदर अगर वो लड़की मेरी आंखों के सामने नहीं आई तो तुझे ऊपर भेज दूंगी। चंदा की तलाश शुरू हो गई, लेकिन चंदा तो वहां से बहुत दूर जा चुकी थी। चंदा पूरे तीन साल उन राक्षसों के पास रही और इन तीन सालों में उसने सबकी नजर से बचाकर अपने कमरे से होकर बाहर निकलने के लिए एक सुरंग बनाया और उसने इस काम को इतनी सफाई से किया कि किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। और जब शीला देवी और उसके गुंडों को उस सुरंग का पता लगा तो अरे बाप रे बाप, वो लड़की तो बहुत ही शातिर निकली। हमें लगता था वो बहुत शरीफ है, लेकिन उसने तो। शीला देवी बहुत टेंशन में थी। उसे अब अपने काम को आगे बढ़ाने के लिए नई लड़की चाहिए थी। दूसरा, उसे इस बात का भी डर था कि कहीं चंदा पुलिस को उसका राज न बता दे। लेकिन उधर चंदा ने शीला देवी के पूरे गिरोह को खत्म करने के लिए अलग ही प्लानिंग की थी। उसने वहां से भागने के पहले रसोई घर जाकर रसोई घर के गैस की पाइप को काट दिया था, जिससे गैस धीरे धीरे करके निकल रही थी। और इस रोज जब शीला देवी के कहने पर उनका रसोईया खाना बनाने गया और उसने गैस ऑन किया तो एक भयानक विस्फोट हो गया। शीला देवी के मकान सहित उसकी पूरी गंदी दुनिया उसमें जलकर खाक हो गई।